Cob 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 के मीनिंग को ध्यान से समझिएगा। इसका इस्तेमाल कई तरीके से अलग अलग सेंटेंसेस में अलग अलग सेंस में अलग अलग मीनिंग के लिए किया जाता है। Cob का अर्थ होता है चट्टान, यानी कि कोई पत्थर या पत्थर का टुकड़ा, सिल, बड़ी सुपारी को भी कई बार Cob कहा जाता है। गोल डबल रोटी को भी Cob कह सकते हैं। मिट्टी और भूसा मिलाकर बना हुआ जो पदार्थ होता है, यानी कि आपने देखा होगा कि गांव में या पुराने ज़माने में मिट्टी और भूसा को मिलाकर घर बनाए जाते थे, घरों की दीवारें बनाई जाती थी, उन पर लिपाई की जाती थी, तो उसको भी Cob कहते हैं। इसके अलावा इसको गारा भी कहा जाता है। इसके साथ साथ कोई नाटा घोड़ा होता है, यानी कि जो कम कद का घोड़ा होता है उसको भी Cob कहते हैं। और किसी चीज़ को गिराना, मारना, फेंकना या डालना भी Cob कहलाता है। और Cob किसी का नाम भी हो सकता है, यानी कि किसी व्यक्ति का नाम भी Cob हो सकता है।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।